हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मैं शिवम कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanXp में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम भूगोल के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करेंगे, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही डिस्कस होंगे जो कि SSC द्वारा पिछले कई वर्षों में पूछे गए हैं। तो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि इसमें और लोग भी जुड़ जाएँ। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और अगर आपको इसका PDF चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या आप सीधे job XP J O B X P search करके आप हमारे गुड जो है ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए और अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन है,
पूर्वी तटीय मैदान का एक अन्य नाम है। तो अच्छा क्वेश्चन है और बताइए कि पूर्वी तटीय मैदान का दूसरा नाम क्या है। आपके ऑप्शंस हैं कोंकण तटीय मैदान, गुजरात मैदान, कोरोमंडल तटीय मैदान या मालाबार तटीय मैदान। तो देखिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको SSC ने 2010 में और 11 में पूछा हुआ है स्टेनोग्राफर और संयुक्त हायर सेकेंडरी परीक्षा में। तो बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि पूर्वी तटीय मैदान का दूसरा नाम क्या है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि कोरोमंडल तटीय मैदान, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। ये जो है पूर्वी तटीय मैदान का एक दूसरा नाम है। ऑप्शन नंबर सी इसमें आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स, आपका अगला प्रश्न है आपके सामने। तो प्रश्न है कि भारत के स्थलीकृत मानचित्र में निम्न में से कौन सा संगठन बनता है। तो फ्रेंड्स, भारत के स्थलाकृति मानचित्र में कौन सा संगठन बनता है? तो आपके ऑप्शंस हैं भारतीय भौगोलिक सर्वेक्षण, भारतीय सर्वेक्षण, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण या भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण। तो अच्छा क्वेश्चन है और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ये भी क्वेश्चन दो बार पूछा गया, आप देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर बी यानी कि भारतीय सर्वेक्षण, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। ये जो है भारत के स्थलाकृति मानचित्र में बनता है, ठीक है, इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और इसकी स्थापना कब की गई थी, ठीक है, चलिए डिस्कस कर लेते हैं। इसकी स्थापना की गई थी सन सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में, ठीक है, ये याद रखिएगा, सन सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स, आपका अगला प्रश्न है कि भारतीय मानक समय किस रेखांश पर अपनाया जाता है। तो अच्छा क्वेश्चन है कि भारतीय मानक समय किस जो है रेखांश पर अपनाते हैं? आपके ऑप्शन है पचहत्तर पॉइंट पाँच डिग्री, बयासी पॉइंट पाँच डिग्री, नब्बे पॉइंट पाँच डिग्री या जीरो डिग्री। तो बताइए फ्रेंड्स कि किस रेखांश पर भारतीय मानक समय को अपनाया जाता है। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि और इजी भी है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 82.5 डिग्री पे जो है ईस्ट, ठीक है, 82.5 डिग्री ईस्ट जो है इस पे भारतीय समय को अपनाते हैं। और एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है कि यह जो है ग्रीनविच समय से कितना ज़्यादा या कम रहता है या कितना अंतर रहता है। तो सभी को पता है कि ये जो है इसमें अंतर रहता है साढ़े पाँच घंटे का, यानी कि पाँच घंटे तीस मिनट का इसमें अंतर रहता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, ये देखिए वही क्वेश्चन है कि जो है इसमें बस वैसे पूछा गया है, तो आपको बताना है कि भारत का समय ग्रीनविच माध्य समय से, तो यानी कि इसमें हम वैसे बोल देता हूँ कि पाँच घंटे तीस मिनट आगे है, जो है चार घंटे तीस मिनट पीछे है, चार घंटे आगे है या चार घंटे पाँच घंटे तीस मिनट पीछे है। तो फ्रेंड देखिए हमने अभी डिस्कस किया हुआ है कि ये जो है साढ़े पाँच घंटे यानी कि पाँच घंटा तीस मिनट आगे है, ठीक है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। कभी ऐसे ऑप्शन में दे दे कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि बयासी पॉइंट पाँच यानी कि एटी टू पॉइंट फाइव पूर्व देशांतर भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? तो अच्छा क्वेश्चन है और ये आपके ऑप्शंस हैं, तो बताइए कि ऑप्शंस पढ़ के कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड देखिए 82.5 डिग्री ईस्ट जो है ये हमारे भारत के लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये जो है भारतीय मानक समय का निर्धारण करता है, ठीक है। ये इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो है भारतीय मानक समय का निर्धारण करता है, ठीक है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यह भारतीय मानक समय का निर्धारण करता है। ऑप्शन नंबर बी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न आपके सामने है कि निम्नलिखित में से किसको सूर्य की ऊर्ध्वाधर किरणें कभी नहीं मिलेंगी? तो अच्छा क्वेश्चन है कि किसको जो है सूर्य की ऊर्ध्वाधर किरणें कभी नहीं मिलेंगी। तो आपके ऑप्शंस हैं मुंबई, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम या श्रीनगर। तो बताइए कि आपके क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी यानी कि श्रीनगर, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। श्रीनगर को सूर्य की ऊर्ध्वाधर किरणें कभी नहीं मिलेंगी। ऑप्शन नंबर डी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से वह शहर या कस्बा कौन सा है जो सबसे जो सबसे अधिक उत्तरी अक्षांश पर स्थित है? तो आपके ऑप्शन है पटना, इलाहाबाद, पंचमढ़ी या अहमदाबाद। तो ऐसा कौन सा शहर या कस्बा है जो सबसे उत्तरी अक्षांश पर स्थित है? तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ए यानी कि पटना, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। जो पटना है ये जो है सबसे उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। फिर ये आपका आता है, फिर इसके बाद पंचमढ़ी आता है, फिर उसके बाद में आपका इलाहाबाद आता है, फिर आपका अहमदाबाद आता है। ठीक है, तो जो सब सबसे उत्तरी अक्षांश पर स्थित है वो है आपका पटना। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। तो आपका अगला प्रश्न है कि भारत के दक्षिणी छोर यानी कि साउदर्न टिप का क्या नाम है? तो अच्छा क्वेश्चन है, तो काफ़ी कई बार क्वेश्चन पूछा भी गया है ये, तो आसान है कि भारत के दक्षिणी छोर का क्या नाम है? कन्याकुमारी अंतरीप, कैलिमियर पॉइंट, निकोबार द्वीप में स्थित इंदिरा पॉइंट या त्रिवेंद्र में त्रिवेंद्रम में स्थित कोवलम। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि निकोबार द्वीप में स्थित इंदिरा पॉइंट, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। ये जो है भारत के दक्षिणी छोर में, दक्षिणी छोर का नाम है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आंसर है इंदिरा पॉइंट। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड ये भी क्वेश्चन सेम टू सेम ही पूछा गया है, लेकिन थोड़ा घुमा के पूछा गया कि भारत के दक्षिणी छोर को क्या कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन को हम लोगों ने अभी डिस्कस किया हुआ है कि भारत के दक्षिणी छोर को कहते हैं इंदिरा पॉइंट। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। कई बार पूछा गया है, बहुत बार, अब शायद ना पूछा जाए, लेकिन याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि भारत के दक्षिण में सबसे दूरस्थ स्थल कौन सा है? तो अब बात हुई है भारत के दक्षिण की, तो सेम टू सेम क्वेश्चन ये भी ये भी है, तो कितनी बार डिस्कस किया गया है, बहुत बार पूछा गया है, तो आप लोग इसको याद ही रखिए। इसको घुमा के पूछते, देखिए पहले पूछा गया था इसको कि दक्षिणी छोर को क्या कहा जाता है, ठीक है, फिर आपसे पूछा गया कि दक्षिणी छोर का नाम क्या है, ठीक है, और अब पूछा गया कि भारत के सबसे दक्षिणी क्षेत्र में सबसे दूरस्थ स्थल कौन सा है, तो इसका सेम ही आंसर होगा, वो है इंदिरा पॉइंट। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। तो ये भी अच्छा क्वेश्चन है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत संसार का डैश सबसे बड़ा देश है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे जो है सॉरी भारत का स्थान कौन सा है? दूसरा, चौथा, छठा या सातवां?
तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी यानी कि सातवां, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का संसार में सातवां स्थान है और क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर भारत का सबसे बड़ा स्थान जो है देखा जाए, सबसे बड़ा देश, तो ये है सबसे बड़ा आपका रूस, ठीक है। ये आपको PDF में मिल जाएगा, सबसे बड़ा है रूस, ठीक है। और जनसंख्या की दृष्टि में सबसे बड़ा देश कौन सा है, तो वो है चाइना। तो ये तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं आप अगला प्रश्न। तो आपका अगला प्रश्न है कि भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक अंग था। तो भारतीय महाद्वीप मूल रूप से कौन सा, किसका अंग था? आपके ऑप्शन हैं जुरासिक लैंड का, अंगारा लैंड का, आर्यावर्त का या गोंडवाना लैंड का। तो बताइए कि आपके क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड देखिए, जो भारतीय महा उप, उपमहाद्वीप था ये मूल रूप से गोंडवाना लैंड का एक अंग था। ऑप्शन नंबर डी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। किस लैंड का? तो गोंडवाना लैंड का। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका और जो दक्षिण अमेरिका थे, ठीक है, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अमेरिका और इसके साथ में मेडागास्कर, ठीक है, ये भी गोंडवाना लैंड के ही हिस्सा थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी याद है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती है? तो अच्छा क्वेश्चन है और जो है यही सेशन का मेन टॉपिक है, किसके साथ जो किसकी सीमा नहीं लगती है, भूगोल से संबंधित है। तो आपके ऑप्शंस हैं पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान और श्रीलंका। तो बताइए फ्रेंड्स कि किसके साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय यानी कि इंटरनेशनल सीमा, इंटरनेशनल बाउंड्री नहीं लगती है। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी यानी कि श्रीलंका, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। जो है भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा श्रीलंका के साथ में नहीं लगती है, ठीक है। और अगर कभी पूछ ले कि भारत की जो है सीमा यानी कि भारत की इंटरनेशनल सीमा किन किस किस या जो है कितने देशों के साथ लगती है, तो ये लगती है सात देशों के साथ, ठीक है। कुल जो है ये सात देशों के साथ में सीमाएं लगती हैं भारत की। और वो सात देश कौन-कौन से हैं, तो ये हैं बांग्लादेश, चीन, नेपाल, पाकिस्तान, म्यांमार और भूटान, ठीक है। ये, ये सात देश हैं जिनके साथ भारत की सीमा लगती है। तो ये सभी आपके तीन तो ऑप्शन में हैं और श्रीलंका इसमें सबसे अलग है, इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न।
तो आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से देश पल्क स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं? तो कौन से देश हैं जो पल्क स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं, यानी कि पाक जल, ठीक है, जल मरुस्थल, ठीक है, ये ये होता है पल्क स्ट्रेट। तो आपके ऑप्शंस हैं भारत एवं श्रीलंका, उत्तरी कोरिया एवं दक्षिणी कोरिया, पाकिस्तान एवं चीन, ब्रिटेन एवं फ्रांस। तो बताइए फ्रेंड्स कि जो है कौन से देश हैं वो जो पल्क स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ए यानी कि भारत और श्रीलंका, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका, ठीक है, ये जो है पल्क स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो ये क्वेश्चन तो कई बार पूछा गया है कि पाक जल संधि किन दो देशों के बीच है। आपके ऑप्शन हैं भारत और पाकिस्तान, पाकिस्तान और श्रीलंका, भारत और श्रीलंका या पाकिस्तान और ईरान। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि भारत और श्रीलंका, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। ये जो है पाक जल संधि भारत और श्रीलंका के बीच है। आप पाक समझ के पाकिस्तान में टिक कर दीजिएगा, ठीक है, ये श्रीलंका के बीच में है, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न। तो आपका अगला प्रश्न है कि भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा सबसे कम किस देश के साथ साझा करता है? तो अच्छा क्वेश्चन है कि भारत जो है अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा सबसे कम किसके साथ में साझा करता है? पाकिस्तान, चीन, अफगानिस्तान या नेपाल? बताइए। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि अफगानिस्तान, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा अफगानिस्तान के साथ सबसे कम जो है साझा करता है, और सबसे ज़्यादा अगर पूछ ले तो सबसे ज़्यादा साझा करता है बांग्लादेश के साथ, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कीजिए। PDF के लिए जॉब एक्सपी सर्च कर लीजिए, आपको हमारा ग्रुप मिल जाएगा टेलीग्राम पे, ठीक है। जितना भी ये रेड कलर से हाईलाइट हो रहा है, जैसे ये हो गया, ठीक है, सॉरी, और ये जो मैंने ये जो सन लिखा है कुल सात, ये सब आपको PDF में प्रोवाइड किया गया है, ठीक है। चलिए आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पोत्राशय कृत्रिम पोत्राशय नहीं है? तो चेन्नई, मुंबई, कोचीन या पारादीप। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम में उसको पूछा गया है। तो बताइए फ्रेंड्स कि कौन सा पोत्राशय कृत्रिम पोत्राशय नहीं है? पोत्राशय को आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, इसको बंदरगाह बोलते हैं। तो कौन सा जो है कृत्रिम बंदरगाह नहीं, बताइए आप लोग। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर ए यानी कि चेन्नई, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। ये जो है कृत्रिम पोताशय नहीं है, ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न।
तो आपका अगला प्रश्न है कि दक्षिणी ध्रुव प्रदेश यानी कि अंटार्कटिका में स्थित भारत के स्थायी अनुसंधान का क्या नाम है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। तो अंटार्कटिका में कौन सा अनुसंधान केंद्र स्थित है? आपके ऑप्शंस हैं दक्षिण भारत, दक्षिण निवास, दक्षिण चित्र या दक्षिण गंगोत्री। तो फ्रेंड्स ये है दक्षिण गंगोत्री, ठीक है। इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये जो है अंटार्कटिका में स्थित स्थायी अनुसंधान केंद्र है, कौन? दक्षिण गंगोत्री। ऑप्शन नंबर डी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगला प्रश्न। तो आपका अगला प्रश्न है कि किस देश के साथ भारत की सबसे अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो मैंने अभी डिस्कस कर लिया था, इसीलिए बताता हूँ कि आप लोग पूरा वीडियो देखा करिए, क्योंकि कुछ ऑप्शंस के डिटेल भी हम इसमें कवर कर लेते हैं। तो हमने अभी डिस्कस किया था सबसे कम किसके साथ लगती है, तो अफगानिस्तान के साथ। सबसे ज़्यादा किसके साथ लगती है, तो ये लगती है बांग्लादेश के साथ, ठीक है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा, ठीक है, बांग्लादेश। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि उत्तर पश्चिम में भारत की भूमि की सीमाएं किस देश के साथ लगी हुई हैं? तो अच्छा क्वेश्चन है, बात हुई है उत्तर पश्चिम की और बताना है कि भारत भूमि की सीमाएं किस देश के साथ लगी हुई हैं। ऑप्शन है श्रीलंका, म्यांमार, बांग्लादेश या पाकिस्तान। तो अच्छा क्वेश्चन है और बताइए कि आपके क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर क्या होगा। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी यानी कि पाकिस्तान, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। उत्तर पश्चिम में भारत की सीमाएं पाकिस्तान देश के साथ लगी हैं। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। अगला प्रश्न, तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप खुद देख रहे हैं कि एक चीज़ डिस्कस करना चाहूँगा, कितनी जल्दी से क्वेश्चन शॉर्ट टाइम में आपके इस जो है चैनल पे कवर हो जाते हैं, ठीक है। तो आप लोग इसको सपोर्ट कीजिए, ठीक है। तो आपका अगला प्रश्न है कि लक्षद्वीप में कितने द्वीप समूह हैं? तो बात हुई लक्षद्वीप की और बताना है आपको कि कितने इसमें द्वीप समूह हैं। तो आपके ऑप्शंस हैं सत्रह, सत्ताईस, छत्तीस या सैंतालीस। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर सी यानी कि छत्तीस, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। लक्षद्वीप में कुल छत्तीस द्वीप समूह हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें राइट आंसर होगा, थर्टी सिक्स। क्लियर। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो आपका अगला प्रश्न है कि देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रश्न है कि अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक दूसरे से अलग किए गए हैं? तो अच्छा क्वेश्चन है कि अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह किसके द्वारा अलग किए गए हैं? आपके ऑप्शन हैं टेन डिग्री चैनल यानी कि दस डिग्री चैनल, ग्रेट चैनल, बंगाल की खाड़ी या अंडमान की खाड़ी। तो ये क्वेश्चन मैंने पिछले अपने आरआरबी NTPC की वीडियोस और दिल्ली पुलिस का जो मर्ज वीडियोस था उसमें डिस्कस किया हुआ है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर मैंने आपको बताया था कि 10 डिग्री चैनल, ठीक है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, 10 डिग्री चैनल या 10 डिग्री चैनल, ऐसे भी पूछ ले तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आपका अगला प्रश्न है कि अंडमान द्वीप समूह में गद्दीदार चोटी यानी कि सैंडल पीक कहाँ स्थित है? तो अच्छा क्वेश्चन है। अंडमान द्वीप समूह में एक चोटी है जिसका नाम है सैंडल पीक या गद्दीदार चोटी, तो वो कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन हैं ग्रेट निकोबार, मध्य अंडमान, लिटिल अंडमान या उत्तरी अंडमान। तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर डी यानी कि उत्तरी अंडमान, तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। अंडमान निकोबार द्वीप में गद्दीदार चोटी उत्तरी अंडमान में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी आपका इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला और आपका अंतिम प्रश्न है कि चलिए आपका अगला प्रश्न है कि पश्चिम बंगाल की सीमाएं कितने देशों के साथ लगती हैं? अभी हमने बात की थी भारत की सीमाएं वो जो कि 7 देशों के साथ लगती हैं, और अब बताना है आपको कि पश्चिम बंगाल की सीमाएं कितने देशों के साथ लगती हैं, 1, 2, 3 या 4। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। पश्चिम बंगाल की सीमाएं 3 देशों के साथ लगती हैं और वो 3 देश हैं बांग्लादेश, नेपाल और भूटान। कौन? बांग्लादेश, नेपाल और भूटान, ये ऐसे देश हैं जिनकी सीमा पश्चिम बंगाल के साथ लगती है, जिसमें आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करके सभी लोग जाएं, प्लीज़ सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करके जाएं, ठीक है। रोज़ाना शाम 8 बजे ये आप क्लास आपको मिलेगी, ठीक है। रोज़ाना शाम 8 बजे आपको ये क्लास मिलेगी, ठीक है। और जो है 12 बजे NTPC क्लास, 4 बजे आपको कंप्यूटर क्लास और शाम 7 बजे ट्रिपल सी की, तो आप लोग वो क्लास भी जरूर ज्वाइन कीजिए। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, सेफ रहें, टेक केयर फ्रेंड्स।